हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं विवेक कुमार। आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत है आपके और हमारे चैनल Crime ki kahani के नए एपिसोड में। सबसे पहले आपके प्यार के लिए शुक्रिया कि आप मेरे वीडियो को पसंद करते हैं, लेकिन अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए ताकि आने वाली हर वीडियो आप तक पहुंच सके। तो चलिए आज की कहानी शुरू करते हैं। एक श्मशान के बाहर एक सूटकेस पड़ा था। जब सूटकेस को खोला गया तो अंदर से एक लड़की की लाश निकली। लाश पूरी तरह से जली हुई थी। उसका चेहरा पहचान पाना बहुत मुश्किल था। अब सवाल था कि कातिल उस सूटकेस को श्मशान के बाहर फेंक कर क्यों गया। जब इस वारदात का सच सामने आया तो लालच की एक ऐसी कहानी सामने आई जिसने सबके होश उड़ा दिए। पहली नवंबर को करवा चौथ का दिन था। पूरी दुनिया में सुहागनों ने अपने अपने पतियों की लंबी उम्र के लिए व्रत रखा, दुआएं मांगी। लेकिन करवा चौथ के अगले ही दिन यानी 2 नवंबर की सुबह UP के बागपत जिले के गांव सिसाना में एक ऐसी वारदात हुई कि मंजर देखकर सारे लोग दंग रह गए। गांव में श्मशान घाट के बाहर एक सूटकेस में किसी लड़की की लाश पड़ी थी और सूटकेस को आग के हवाले किया जा चुका था। सुबह सुबह टहलने निकले गांव वालों ने जब ये मंजर देखा तो उन्होंने फौरन पुलिस को इत्तला दे दिया। मौके पर पहुंची पुलिस ने लाश को बरामद कर पोस्टमार्टम के लिए भिजवाया और इसी के साथ लड़की के बारे में गांव वालों से पूछताछ शुरू की। लेकिन गांव तो छोड़िए, आसपास के पूरे इलाके में ना तो कोई इस लड़की को पहचानता था और ना ही ऐसी कोई लड़की किसी घर से गायब थी। वैसे भी आग की वजह से लड़की का चेहरा कुछ इतनी बुरी तरह बिगड़ चुका था कि उसकी पहचान भी मुमकिन नहीं थी। ऐसे में पुलिस की सबसे पहले यही पता करने की चुनौती थी कि आखिर ये लाश किसकी है। जाहिर है इसके बाद ही मामले की तफ्तीश आगे बढ़ सकती थी। पुलिस ने जांच आगे बढ़ाने के लिए गांव के आसपास लगे सीसीटीवी कैमरों में रिकॉर्ड हुए फुटेज की चेकिंग करने का फैसला किया और इस कोशिश में पुलिस को पहला क्लू मिला। पुलिस को सीसीटीवी में एक सिल्वर कलर की स्विफ्ट डिजायर कार नजर आई जो देर रात गांव की तरफ आती और कुछ देर बाद वापस जाती हुई दिख रही थी। ये कार गांव में किसी की नहीं थी। ऐसे में पुलिस ने कार नंबर का पता किया और उसकी तलाश में जुट गई। छानबीन में ये साफ हुआ कि कार हरियाणा के सोनीपत के किसी शख्स की है।
चूँकि मामला कत्ल का था, पुलिस बगैर देर किए सोनीपत पहुँच गई। लेकिन कार मालिक ने बताया कि पहली नवंबर को वो कार उसके रिश्तेदार पवन के पास थी। वो कार मांग कर ले गया था। अब पुलिस पवन की तलाश कर रही थी। लेकिन इसी बीच एक अजीब बात हुई। लाश जलाने के बाद बागपत से लौट चुका पवन एक बार फिर सबूत मिटाने के इरादे से सिसाना गांव के श्मशान के पास पहुंचा और इस बार पुलिस ने उसे घेर लिया। पुलिस ने उसे रुकने का इशारा किया, लेकिन खुद को कानून के हवाले करने की जगह उसने पुलिस पर ही गोली चला दी और इसके बाद वही हुआ जो UP में अक्सर होता है। पुलिस ने जवाबी कार्रवाई की और पवन के पैर में गोली लग गई। इसी के साथ पुलिस ने उसे गिरफ्तार कर लिया। लेकिन अभी सूटकेस में जलती हुई मिली लड़की के कत्ल की पूरी कहानी का सामने आना बाकी था। पुलिस ने पवन से पूछताछ शुरू की और इस पूछताछ में पवन ने एक हैरान करने वाली कहानी सुनाई। पवन ने बताया कि मरने वाली लड़की का नाम मनीषा है, जो नोएडा के सदरपुर गांव की रहने वाली थी। पवन के मुताबिक मनीषा एक बेहद अमीर परिवार से संबंध रखती थी और मनीषा का कत्ल प्रॉपर्टी के झगड़े में हुआ। आरोपी पवन ने पुलिस को बताया कि मनीषा और उसके भाई विवेक चौहान के नाम पर पाँच करोड़ रुपए की एक ज्वाइंट प्रॉपर्टी थी, लेकिन भाई बहन की इस प्रॉपर्टी पर भाई विवेक और उसकी पत्नी शिखा कब्जा करना चाहते थे। यानी उनका इरादा मनीषा को सारी संपत्ति से बेदखल करने का था और इसीलिए मनीषा के भाई भाभी ने उसका कत्ल करवा दिया। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आपसे विनम्र निवेदन है कि कहानी में आगे बढ़ने से पहले कृपया Crime ki kahani चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए ताकि मेरे हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। हमें आपके सहयोग की बहुत ज़रूरत है। लेकिन पवन जो बता रहा था, कहानी बस उतनी ही नहीं थी। इस कहानी में एक और भी पेच था, जिसका खुलासा बाद में हुआ। असल में मनीषा की भाभी शिखा का पवन से भी रिलेशन था। वही पवन जो इस वक्त पुलिस की गिरफ्त में था और पूछताछ में मनीषा के कत्ल की कहानी सुना रहा था। मनीषा के भाई विवेक को अपनी बीवी की ये असलियत पता नहीं थी, लेकिन मनीषा अपनी भाभी और उसके प्रेमी पवन की सच्चाई जानती थी। एक रोज मनीषा ने अपनी भाभी शिखा को उसके आशिक पवन के साथ आपत्तिजनक हालत में देख लिया और उनका वीडियो बना लिया। साथ ही कुछ तस्वीरें भी उतार लिए थे।
मनीषा ने अपनी भाभी और पवन के कुछ चैट और पिक्चर्स भी जुटा लिए थे। अब शिखा को भी इस बात का एहसास हो चुका था। ऐसे में शिखा अपनी ननद मनीषा ने दुश्मनी रखने लगी और उसने मनीषा के कत्ल की डबल प्लानिंग की। एक तरफ तो उसने अपने पति विवेक को समझाया कि मनीषा कभी भी प्रॉपर्टी के कागजात पर साइन नहीं करेगी और उन्हें पाँच करोड़ रुपए की प्रॉपर्टी कभी नहीं मिलेगी। ऐसे में उसे रास्ते से हटाना ही इकलौता रास्ता है। दूसरी तरफ उसने अपने आशिक पवन को बताया कि उसकी ननद उनके संबंधों की सच्चाई जान गई है, जो कभी भी उनकी पोल खोल सकती है। ऐसे में उसकी जान लेना बेहद जरूरी है। इसके बाद शिखा ने अपने आशिक पवन को झूठी पहचान से अपने पति विवेक से मिलवाया और दोनों को मनीषा के कत्ल के लिए एक साथ प्लानिंग करने के लिए राजी कर लिया। तय प्लानिंग के मुताबिक Karva Chauth की रात यानी एक नवंबर को तीनों ने मनीषा को साथ में डिनर के लिए बुलाया और धोखे से कोई नशीली चीज खिला दिया। नशीला खाना खाते ही मनीषा बेहोश हो गई और तीनों का काम आसान हो गया। तीनों ने मिलकर मनीषा का गला घोंटा उसकी हत्या कर दिया। इसके बाद लाश को ठिकाने लगाने के लिए उन्होंने उसे सूटकेस में भरा और सूटकेस पवन की कार में रखकर निकल पड़े। तीनों को इस बात का डर था कि अगर उन्होंने सूटकेस कहीं आसपास ही फेंक दिया तो मनीषा की पहचान खुल जाएगी और तफ्तीश में तीनों ही पकड़े जाएंगे। लिहाजा तीनों ने कहीं दूर जाकर मनीषा की लाश को ठिकाने लगाने का फैसला किया। स्विफ्ट डिजायर कार में लाश वाली सूटकेस रखकर अब तीनों सीधे बागपत पहुंचे, जहां सिसाना गांव में जंगलों के पास एक सुनसान जगह देखकर उन्होंने सूटकेस नीचे फेंका और पेट्रोल डालकर उसे आग के हवाले कर दिया। अब सूटकेस में रखी मनीषा की लाश धू धू कर जल रही थी। चूंकि आग की लपटें तेज थीं, तीनों कातिलों को यकीन हो गया था कि अब लाश पूरी तरह से जलकर राख हो जाएगी और कोई भी मरने वाली लड़की की पहचान भी नहीं हो पाएगी। कुछ यही सोचकर तीनों मनीषा की लाश को जलती हुई हालत में छोड़कर गांव से बाहर निकल गए। लेकिन होने को कुछ और ही मंजूर था। अव्वल तो तीनों ने लाश जहां जलाई थी वहां की मिट्टी गीली थी और आग की लपटें कुछ देर में ठंडी पड़ने लगी। ऊपर से सुबह सुबह मॉर्निंग वॉक पर निकले गांव वालों ने जब श्मशान घाट के पास सूटकेस में जलती हुई लाश देखी तो पहले उन्होंने पानी डालकर आग बुझाई और फिर पुलिस को फोन कर दिया। उधर सीसीटीवी फुटेज से उस कार की भी पहचान हो गई जिस कार में सवार होकर तीनों मनीषा की लाश ठिकाने लगाने पहुंचे थे।
पुलिस ने अब पवन के साथ साथ मनीषा के भाई विवेक और भाभी शिखा को भी गिरफ्तार कर लिया। इसी के साथ ये साफ हो गया कि एक लड़की से दुश्मनी रखने वाले तीन लोगों ने एक साथ साजिश रचकर न सिर्फ उसका कत्ल कर दिया, बल्कि कत्ल वाली जगह से करीब 75 किलोमीटर दूर ले जाकर उसकी लाश भी ठिकाने लगा दी थी। लेकिन आखिरकार पुलिस जली हुई लाश के सहारे लड़की के कातिलों तक जा पहुंची। कहानी को लास्ट तक सुनने के लिए आपका धन्यवाद। इस कहानी के बारे में अपनी राय कमेंट करके जरूर बताइएगा और ऐसी ही अपराध की सच्ची कहानियों के लिए हमारे चैनल Crime ki kahani को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।